हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग बात करेंगे 2024 का One Time Investment plan कौन सा आपके लिए बेहतर हो सकता है। वन टाइम मतलब कि एक बार जमा करके आप निश्चिंत हो जाइए और कुछ सालों के बाद आपकी राशि जो है, जो भी आप जमा करते हैं उसका कई गुना आपको रिटर्न मिले। ऐसा किसी फंड के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए। तो वीडियो की शुरुआत करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि आगे आने वाली सभी वीडियोज की जानकारी आपको मिलती रहे। ये जो फंड है ये है एक्सिस का स्मॉल कैप फंड। इससे पहले भी मैंने स्मॉल कैप फंड के बारे में आपको बताया था, जिसमें कि हम लोग एसआईपी के बारे में आपको बता रहे थे। आज जो बात करने वाले हैं ये है One Time Investment plan, यानी कि एक बार जमा करके आपको छोड़ देनी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इस फंड का जो रिटर्न है उसके बारे में बात करें तो 24.75% का ऑल टाइम रिटर्न, लास्ट पाँच सालों की बात करें तो 28%, लास्ट तीन सालों में 25%, लास्ट के एक साल की बात करें 36% तक का रिटर्न दिया है। पिछले छः महीने में 11% से 12% का रिटर्न दे चुका है। इसके बाद इसमें इन्वेस्ट करना भी बहुत ही आसान, सौ रुपये से आप मंथली इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन हम लोग बात कर रहे हैं One Time Investment की, तो उसके लिए भी आपको यहाँ पे मात्र सौ रुपये एक बार जमा करके आप इसमें छोड़ सकते हैं। इसकी मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके होल्डिंग्स की बात करें तो Birla soft limited, Narayan Hrudayalaya limited, Brigade enterprises, Blue Star limited, Cholamandalam financial holding limited, ये इसके सबसे बड़ी कंपनियां हैं जिनमें इसके द्वारा इन्वेस्ट की जाती है। फंड साइज की बात करें तो 20,136 करोड़ का फंड साइज हो चुका है और बाबर 0.52% का एक्सपेंस रेशियो अभी तक रहा है। अब चलते हैं इसके कैलकुलेशन पे। जैसा कि आपने देखा 25% तक रिटर्न ये दे चुका है, तो हम लोग 20% पे कैलकुलेट कर रहे हैं। उस अकॉर्डिंग अगर आप एक लाख रुपए जमा करके इसमें छोड़ देते हैं तो पाँच साल में जो आपकी राशि है वो एक लाख से पे रिटर्न जो देगी वो एक लाख अड़तालीस हजार का देगी, यानी आपका टोटल वैल्यू हो जाएगा फंड का दो लाख अड़तालीस हजार। यही चीज़ दस सालों में देखा जाए तो राशि तो आपकी वही रहेगी, लेकिन रिटर्न आपको मिलेगा पाँच लाख उन्नीस हज़ार का, टोटल वैल्यू छः लाख उन्नीस हज़ार का हो जाएगा। अगर आप सोचें तो कोई भी राशि, कोई भी अमाउंट अगर आप बैंक में रखते हैं तो 10 साल में आपको छः छः गुना रिटर्न नहीं दे सकता। तो यहाँ पे मिल रहा है रीजन, क्योंकि ये मार्केट पे डिपेंडेंसी रखता है। मार्केट जैसे जैसे आगे बढ़ेगा प्रॉफिट होगा, आपको भी प्रॉफिट होगा। पंद्रह सालों में एक से चौदह लाख बन जाएगा और टोटल वैल्यू पंद्रह लाख चालीस हजार की। बीस सालों में एक लाख जो आपने जमा किया था वो सैंतीस से अड़तीस लाख रुपए बन जाएगा, टोटल वैल्यू अड़तीस लाख से उनचालीस लाख के बीच की रहेगी। पच्चीस सालों की बात करें तो एक लाख जो है वो आपको चौरानवे लाख तक बना के दे सकता है, टोटल वैल्यू पंचानवे लाख की होगी। लेकिन अगर आप यंग हैं, अभी चाहते हैं कि और लंबे टाइम के लिए रुकें तो आप तीस साल तक रुक सकते हैं। उस स्थिति में आपका जो एक लाख रुपए है वो दो करोड़ छत्तीस लाख रुपए बन जाएगा, टोटल वैल्यू दो करोड़ सैंतीस लाख की होगी।
ये जो आप रिटर्न का कैलकुलेशन देख रहे हैं ये फिक्स नहीं होता, इस चीज़ का आपको प्रॉपर ध्यान रखना पड़ेगा जब भी आप इन्वेस्ट करेंगे। ये होता है एक जो हम लोग कैलकुलेट करते हैं वो एक परसेंटेज के बेस पे करते हैं, लेकिन जब आप इन्वेस्ट करेंगे तो हो सकता है किसी साल आपको 20% मिले, किसी साल आपको 15 मिले, किसी साल हो सकता है मार्केट खराब रहा तो आपको 10% भी मिल सकते हैं। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रख के ही इन्वेस्ट करें। ऐसे नहीं कि आपने एकदम सोच लिया कि मुझे तो 20% मिलेगा ही और आगे चल के आपको उतनी राशि नहीं मिले तो आप सोचे कि मुझे गलत इन्फॉर्मेशन दी गई थी। जी नहीं, ये हर साल बिल्कुल भी सेम नहीं रह सकता। मार्केट जैसे जैसे अप एंड डाउन होता है, इसका भी जो रिटर्न है वो भी अप एंड डाउन हो सकता है। तो इन चीज़ों को समझ के फिर से इन्वेस्ट करें या आपने फाइनेंशियल एडवाइजर सलाह ले उसके बाद ही इन्वेस्ट करें। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करते हैं।